नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपके सारी इच्छाएँ मनोकामनाएँ पूरी हो। दोस्तों, आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूँगा और यहाँ पर सर्वप्रथम फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त किया जाएगा और आपके जितने भी क्वेरीज हैं उन सभी का आंसर भी कवर यहाँ किया जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को इमीडिएट वर्क करने के टेंडेंसी को क्विकली रिस्पॉन्ड करना, एक्शन लेना, डिसीजन लेने जैसी आदतों को रिप्रेजेंट करता है। शॉर्ट फिंगर में एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है और यही रीज़न होता है कि जिस भी तरह की फीलिंग हो, डिज़ायर हो, एम्बिशंस हो, उस पर तुरंत काम करना शुरू करते हैं। बहुत ज़्यादा पेशेंस इस कंडीशन में देखने को नहीं मिलता और शुक्र माउंट आपका बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रखा है, इस कारण आपको प्लेजर की बहुत ज़्यादा नीड है। तो यहाँ पर शुक्र माउंट का डेवलप होना और सपोर्टिव लाइन का एक्टिव हो जाना इस बात को कंफर्म कर रहा है कि बहुत जल्द आपके लाइफ में बहुत सुटेबल और बहुत ही सपोर्टिव टाइप के पार्टनर आने वाले हैं। ये कब आएँगे ये हम लाइफ लाइन के जजमेंट पर बात करेंगे, बट जो शॉर्ट फिंगर है वो आपको हमेशा फोर्स करेगी कि आपकी जो भी इच्छा है, अरमान है, उसको आप तुरंत पूर्ण कर लीजिए। तो इसीलिए कभी भी अपनी इच्छाओं को किसी भी कारणवश दबाइएगा मत। कोई भी बात आ रही है, किसी भी तरह का मन हो रहा है, तुरंत उस काम को कर लेने में आपकी भलाई रहेगी। अदरवाइज अगर आपने अपने अरमानों को दबाया, इच्छाओं को दबाया या प्लेजर्स को दबाया, तो वो कहीं ना कहीं आप पर हावी होना शुरू हो जाएगा। शॉर्ट फिंगर में इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है कि आप तुरंत कोई ऐसा निर्णय ना ले लें जो आपको नुकसान दे दे। इसलिए बिना सूझबूझ, बिना दूरदर्शिता रखे निर्णय नहीं लेना चाहिए। मन पर काम करना एक अलग बात होती है और निर्णय लेना अलग बात होती है। निर्णय लेने में जितना हो सके समय लगाइए। तुरंत अगर मन का कोई भी आपको काम करना है, कुछ करने की पर्टिकुलर चेष्टा है, तुरंत कर लेना उसको ठीक रहेगा। शॉर्ट फिंगर आपको एनर्जी जैसा कि हाई देता रहेगा, इसीलिए कभी भी आप जीवन में हार नहीं मानेंगे। विपरीत से विपरीत परिस्थिति, माहौल, लोगों, सबका सामना डट करके कर पाएंगे और आपकी हिम्मत आपको जीवन में हर मकाम हासिल करने में मदद करेगी। यही रीज़न भी है कि आपकी यहाँ पर जो मरकरी लाइन है, जो बेसिकली मल्टी मिलियनर बनाती है, ये लाइन अब डेवलप होना शुरू हो रहा है। अगर ये लाइन स्ट्रांग हो गया, डेवलप हो गया, देन आफ्टर आप hundred and one percent multi millionaire या बिलियनर बन सकेंगे। लिटिल फिंगर की लेंथ तकरीबन ठीक जा रही है, थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुंच रहा है, तो इस कंडीशन में communication skills, marketing skills, work management बढ़िया देखने को मिलता है। जो भी काम अपने हाथ में लेंगे, अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाएंगे, या एक समय पर एक से ज़्यादा काम भी आप इजीली हैंडल टिकल कर सकेंगे। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ दोनों तकरीबन सेम है, फर्स्ट फिंगर थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है, किसी तरह की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं। और जब जुपिटर के ऊपर में आड़ी रेखाएं होती है तो ये बहुत ज़्यादा दयालु, कृपालु व मददगार किस्म का व्यक्तित्व भी व्यक्ति को दे देता है।
इसके बाद में जब दोनों की लेंथ तकरीबन सेम हो तो ये एक रिसर्चिंग टाइप का नेचर देता है, जिसके तहत हर बात के जड़ तक जाना पसंद करते हैं। और यही रीज़न भी है कि आपके पाम में सीमियन लाइन की अवेलेबिलिटी है। सीमियन लाइन में हमारा हार्ट लाइन और हमारा माइंड लाइन मर्ज हो जाता है, जिसके कारण ऐसे जातकों का फोकस, काम के प्रति डेडिकेशन, किसी चीज़ को ठान लिया तो वो करके ही दिखाना है, किसी चीज़ से परहेज कर लिया तो परहेज ही रखना है, यानी जो सोचा वो करके दिखा पाने की युति सीमियन लाइन देता है। तो ये व्यक्ति का दिल दिमाग एक कर देता है, जिसके कारण जिस भी काम में लगते हैं पूरा जी तोड़ मेहनत उस काम में करते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपकी डिज़ायर, एम्बिशन, गोल लाइफ के प्रति क्या है, एम क्या है। तो यहाँ पर जब भी किसी की सीमियन लाइन हो, माइंड और हार्ट लाइन अलग हो जाए तो बहुत कंफ्यूज्ड मेंटलिटी दे देता है, क्योंकि बार बार ध्यान या मन भटकता है। तो इसीलिए एक काम के प्रति एकाग्रचित होकर लगातार काम करने से आपको बहुत तरक्की मिलेगा। तो अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सिर्फ वही करिए, बिजनेस करना चाह रहे हैं तो सिर्फ उसी पे ध्यान दीजिए, आप वहाँ एमबीबीएस करने गए हैं तो सिर्फ उसी पे ध्यान दीजिए। सिर्फ एक चीज़ पर एक समय पर ध्यान देने से आपको यह रेखाएं बहुत मदद करेगी, बहुत बेहतरीन रिजल्ट पाने में। अभी जैसे आपका कंसर्न लाइफ का आपके पार्टनर को लेकर के ज़्यादा है या प्लेजर को लेकर के ज़्यादा है, तो ये कोई ख़राब चीज़ नहीं है। इस चीज़ को जब तक आप पूरा नहीं कर लेंगे तब तक दूसरे काम में आपका मन ही नहीं लग सकता। इसीलिए आपको ऐसा फील हो रहा है कि दिमाग काम नहीं कर रहा। तो जैसे ही पार्टनर मिल जाएंगे या जैसे ही आपका प्लेजर फुलफिल हो जाएगा, आपका ऑटोमेटिकली कंसंट्रेशन आपकी पढ़ाई में आ जाएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आपके फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखाओं की अवेलेबिलिटी है, जो फ्रेंडली नेचर एंड अप्रोच व्यक्ति को देता है, जिसके तहत हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल पाते हैं, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध भी अच्छे देखने को मिलते हैं। और फिंगर के जो नोट्स हैं आपके यहाँ पर वो भी तकरीबन डेवलप ठीक जा रहे हैं। थोड़ा थोड़ा इनमें जो हल्का हल्का सा रेखाएं आ रही हैं ये डाउटफुल पर्सनैलिटी देता है, तो खुद को कहीं ना कहीं अंडररेटेड करते हुए भी देखने को मिलते हैं। इसके बाद में फेलेंजेस की स्थिति एंड इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी और रोग प्रतिरोधक क्षमता आपके अंदर बिल्कुल ठीक रहने वाला है। और जो थंब का साइज है वो भी यहाँ पर सशक्त है, मजबूत है, या एक तरीके से देखा जाए शॉर्ट भी है, लेकिन किसी तरह की कोई कमी थंब पे नहीं है, इसलिए मजबूत किस्म का व्यक्तित्व रहेगा। इसका तात्पर्य यह होता है कि हिम्मत, हौसला, जुनून अच्छा देखने को मिलता है। और यहाँ पर योग का साइन भी डेवलप हो रहा है, जो लाइफ में मटेरियलिज्म अच्छा देता है। पीस एंड हैप्पीनेस आपकी लाइफ में बढ़ सकता है सरलता से अगर आप स्पिरिचुअल होते जाते हैं। जैसे आप डेली बेस हनुमान चालीसा कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, ये आपके मंगल की एनर्जी को हाई कर रहा है, मंगल की एनर्जी को बैलेंस कर रहा है, जिसके कारण आपके अंदर किसी भी तरह का डर, भय, चिंता, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, एग्रेशन, इन सभी चीज़ों को यह कम करेगा। तो जितना ज़्यादा योग क्रिया करें, प्राणायाम करें, मंदिर विजिट करें या स्पिरिचुअल कोई भी एक्टिविटी करें, ये सब आपको एट द एंड लाइफ में luck, peace, happiness and grasping skill मजबूत करके देगा। पाम का जब भी स्ट्रक्चर रेक्टेंगुलर होता है तो शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत बहुत अच्छे से कर पाते हैं। Lots of dream, desire and ambitions देखने को मिलता है। जीवन के प्रति हमेशा बड़ी सोच एंड अप्रोच होती है। आप जैसे जातक अपने सराउंडिंग एनवायरनमेंट से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं, इसलिए कोशिश करना चाहिए अच्छे लोगों के साथ रहने की, अच्छी बातें करने की, अच्छी चीज़ें देखने या सुनने की। डेली मंदिर विजिट करने का क्यों कहा गया? क्योंकि वहाँ पर वाइब मिलती है, हमको एनर्जी प्राप्त होती है। मंदिर जैसे नहीं जा पा रहे हैं आप जिस स्थान पे हैं वहाँ पर, तो एटलीस्ट अपना सराउंडिंग हमेशा क्लीन रखना, पॉजिटिव वाइब्स में रहना। जब भी लोअर जोन ज़्यादा एक्टिव होता है तो ऐसे जातकों में इंस्पिरेशन या मोटिवेशन अच्छा देखने को मिलता है। इसीलिए लाइफ में आप कभी भी हार नहीं मानेंगे, हिम्मत नहीं हारेंगे और आपका इंस्पिरेशन ही आपको बहुत ज़्यादा तरक्की जीवन में दे जाएगा। अपर जोन जब भी वीक होता है तो प्लानिंग्स के साथ में कोई भी काम नहीं हो पाता। जब भी कोई पर्टिकुलर प्लानिंग करके काम करेंगे नहीं होगा। इसीलिए आप अभी के समय पे जैसे सोशल मीडिया में भी एक तरीके से डेटिंग ऐप कर रहे हैं ट्राई, तो वहाँ पर अगर बहुत सारी प्लानिंग है या एक्सपेक्टेशन है तो वो सफल नहीं हो पाएगा। जैसे ही वहाँ से एक्सपेक्टेशन हटा, बिन प्लानिंग के आपने काम करना शुरू किया, रैंडमली लोगों से मिलना शुरू किया, खासकर फीमेल से, तो आपका काम तुरंत बन सकता है आने वाले मात्र दो या तीन महीने के अतिरिक्त ही। जुपिटर माउंट आपका नॉर्मल है और जब यहाँ पर आड़ी रेखाएं होती हैं तो ये एक से ज़्यादा प्रोफेशन से व्यक्ति को अर्निंग भी देता है। सोशल वर्कर बनाता है, हमेशा दूसरों की मदद करने की आदत होती है क्योंकि किसी का कष्ट, दर्द, पीड़ा देख नहीं पाते हैं। और ये इस बात को भी कंफर्म करता है कि आपकी मैरिज बहुत अच्छी रहेगी। आड़ी रेखा जब भी होती है तो ऐसे जाते कि स्पिरिचुअल हो जाते हैं अथवा इनके जो पार्टनर यानी आपके जो पार्टनर रहेंगे वो भी अच्छे घर से बिलोंग करेंगे, सात्विक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा, साधारण रहेंगे, लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा सीरियस है या डेडिकेटेड देखने को मिलेंगे। इसलिए बहुत सारी चीज़ें आपको स्पिरिचुअलिटी के माध्यम से ही प्राप्त होगी, जैसे पीसफुलनेस एंड हैप्पीनेस। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जितना हो सके दूसरों की मदद के लिए हाथ बढ़ाते रहिए, दूसरों के दर्द तकलीफ़ों को दूर करने की कोशिश करिए, खुद भी अध्यात्म के प्रति जागरूकता को बढ़ाइए, अपना दिल मन जितना हो सके साफ रखिए, आपके जीवन में कभी कुछ खराब घटित नहीं होगा। शनि की स्थिति जब भी दबती है तो एक शिकायत जीवन में हमेशा ये रहती है कि समय पर नहीं मिला, हमेशा देरी से या रुक रुक करके काम बनता है या जीवन में जो संतुष्टि है वो देरी से मिलती है। शनि का जो उपाय है वो यहाँ पर आपको दिया जाएगा, लेकिन आपको आपके लाइफ में थोड़ा हार्ड वर्क या फिजिकल वर्क को बढ़ाना चाहिए। जब आप ये काम करेंगे तो इससे आपका मंगल भी मजबूत होगा, जो आपके अंदर एनर्जी को बहुत ज़्यादा भरेगा, फोकस को भरेगा, और सैटर्न की स्थिति भी अच्छी होगी, जिसके कारण समय पर या समय के पहले आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। शनि के ऊपर में आपकी खुद की रेखा है, यानी शनि की खुद की रेखा है, तो ये अपॉर्चुनिटी लाइन होती है। जब इस तरह की लाइंस अवेलेबल होती हैं तो मल्टीटास्किंग नेचर दे देती है और जिस भी चीज़ को पाने की चाहत हो उसके रिगार्डिंग मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज़ आना शुरू हो जाती है। लेकिन ये माउंट कमज़ोर है, इसीलिए हमेशा काम थोड़ा जूझ करके या थोड़ा देरी से बनेगा, लेकिन बनेगा अंततः बहुत अच्छा। इसलिए पेशेंस अपने अंदर बढ़ाना आपको चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर जो आप सूर्य और शनि के बीच की रेखा देख रहे हैं, इसे विद्या रेखा कहते हैं। अपने ज्ञान से जब हम दूसरों का भला कर पाते, दूसरों के काम आते, दूसरों के कर्म में जुड़ पाते हैं, उनको लाभ पहुंचा पाते हैं, तब ऐसी रेखा आ जाती है। तो ये रेखा कंफर्मेशन देती है कि as a mediator, agent, consultant, कोई भी आप काम करिए आपको लाभ मिलेगा। तो आप एमबीबीएस कर रहे हैं वहाँ पर, तो एट द एंड आप इसके द्वारा कंसल्टेंट ही बनेंगे, अपना खुद का फर्म रन कर सकेंगे, खुद का आपका पर्सनल स्किल रहेगा, स्पेशलाइजेशन रहेगा। तो जो भी व्यक्ति परामर्श बहुत अच्छा दे पाते हैं उनके हाथ में ये रेखा पाई जाती है। गुरु और शनि के बीच में जब रेखा तो प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी देखने को मिलती है। सूर्य के क्षेत्र की बात करेंगे तो सूर्य का क्षेत्र भी दबा हुआ है, कमजोर है, जिस कारण से सेल्फ डाउट ज़्यादा होता है, कॉन्फिडेंस की कमी होती है, रिस्क लेने से कहीं ना कहीं पीछे हटते हैं और फोकस में बहुत ज़्यादा कमी पाई जाती है। तो इस कंडीशन में गायत्री मंत्र का जाप करना या अपने लाइफ में रूल्स रेगुलेशन बना करके चलना कि समय पर सोना, समय पर खाना, समय पर उठना और फिजिकल एक्टिविटी जो सैटर्न की एनर्जी है उसको बढ़ावा देना, तो ये सारी चीज़ें आप करेंगे, आपको देखने को मिलेगा कि ये आपका डेडिकेशन आपके एजुकेशन के प्रति, लर्निंग के प्रति बहुत बढ़ रहा है। इधर पे जब मल्टीपल लाइन्स होती है, बायफोर्क होता है, तो कंफ्यूजिंग माइंडसेट क्यों दे रहा है? क्योंकि माइंड बहुत ईजिली डाइवर्ट हो जाता है। आप जैसे ज़्यादा तक दो नाव पर, पर पाँव चलने वाले मेरे से देखने को मिलते हैं, जिसका सीधा तात्पर्य यह होता है कि आपको दो तरह की चीज़ एक ही समय पर चाहिए, किसी एक चीज़ को स्किप करके एक काम के प्रति फोकस नहीं बढ़ पाता है। ये चीज़ सही नहीं है, क्योंकि पहले ही सूर्य पर्वत दबा हुआ है और ऊपर से जब ऐसी रेखाएँ जनरेट हो रही हों तो लाइफ को तो बहुत ज़्यादा क्लियर करके रखना चाहिए, जितने भी बेकार की चीज़ें हैं सबको एलिमिनेट करना चाहिए और अपना जो मेन दायित्व है या कार्य है उस पर ज़्यादा एकाग्रचित होना चाहिए। तो सूर्य की रेखा है तो अंततः आपका नाम, सम्मान या सफलता आपको प्राप्त हो जाएगा। वो तो शनि का क्षेत्र भी बता रहा है कि आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएगी, लेकिन पर्वत की कमी होने के कारण और नेगेटिव क्वालिटीज होने के कारण यह देरी से आपको अपने रिजल्ट दे रहा है। हमको इसी पर काम करना है। इधर पे बायफोर का साइन अच्छा होता है, ये मल्टी मिलियनेयर का साइन माना गया है क्योंकि बहुत आलीशान घर का सुख भोगते हैं, अच्छा रहन सहन, खान पान, ऐशो आराम भरी जिंदगी होती है। शादी के बाद तरक्की बहुत होती है क्योंकि मरकरी जो है बच्चों का भी जोन है, तो बच्चों के बाद भी तरक्की बहुत होती है। मेडिकल लाइन में भी आप हैं तो ये फॉर्मेशन आपको हेल्प करेगा लोगों से कनेक्ट करने में।
मरकरी माउंट की स्थिति ठीक जा रही है, मल्टीपल लाइंस यहाँ पर होना व्यक्ति को हीलर बनाता है, इसलिए आप जिस प्रोफेशन में हो उसमें यह कॉम्बिनेशन आपको आपके हाथ में कला देगा, जिसके कारण आप दूसरों को हील कर पाने में या ठीक कर पाने में सक्षम रहेंगे। जितने बेस्टेस्ट डॉक्टर देखने को मिले हैं उनके मरकरी पे ऐसी मल्टीपल लाइंस पाई गई है जो उनको इंटेलिजेंसी और अच्छी इंटेलेक्चुअल और अच्छी हीलिंग कैपेबिलिटी देती है। एक नेगेटिव पॉइंट इसमें यह होता है कि हमेशा सबकॉन्शियस माइंड रन कर रहा होता है, हमेशा दिमाग दौड़ रहा होता है, इसीलिए बहुत ज़्यादा समय अपने आप को दे नहीं पाते, लोगों के अतिरिक्त ज़्यादा समय बीतता है। आपकी जो सीमियन लाइन है यही आपकी हार्ट लाइन भी है, और इस हार्ट लाइन में इस तरीके का आइलैंड का साइन बनना हेल्थ के लिए कभी भी अच्छा नहीं माना गया है। Blockage, clots, blood circulation issues देखने को मिलते हैं या कोलेस्ट्रॉल इश्यूज आते हैं। ये प्रॉब्लम आपको बेसिकली 33 में और फिर उसके बाद 46 7 के एज में देखने को मिलेगा। अभी की कंडीशन में जो आपकी सीमेन लाइन है उसका कनेक्शन मंगल से बहुत है, तो हड़बड़ी, जल्दबाजी और बेचैनी, उत्सुकता आपके अंदर बहुत ज़्यादा है। तो आप पहले से ही रेमेडी कर रहे हैं हनुमान चालीसा का। हनुमान चालीसा करना बहुत अच्छा माना गया है मंगल के लिए, क्योंकि मंगल अंततः आपका बल है, आपका फोकस है, अपनी एनर्जीज को किस हद तक जाकर के कंट्रोल करना है वो बताता है। तो हनुमान चालीसा पढ़ रहे हैं लेकिन उसका मीनिंग अगर पता नहीं है तो वो किसी काम का नहीं है। तो इसलिए मीनिंग हनुमान चालीसा का आपको पता होना चाहिए, तब जाके इसका असर बढ़ेगा। तो इस पे ध्यान दीजिए। नीम का पेड़ भी लगा सकते हैं, वहाँ लगाना अगर मुश्किल है तो लोगों को पानी ऑफर करना या पानी खूब पीना आपको चाहिए। अब इस केस में इस बात का ध्यान रखना है कि ये कॉम्बिनेशन व्यक्ति को प्रैक्टिकल लॉजिकल बनाता है, पर आपके साथ अलग सीन है। यहाँ से जो रेखाएं निकल रही हैं, ये रेखा जुपिटर को जा रही है, एक रेखा जैसे सैटर्न पर रुक गई तो ये थोड़ा मतलब ही बनाएगा, और एक रेखा जो जुपिटर पे जा रही है तो अपने मतलब के लिए किसी का नुकसान नहीं करेंगे आप, ये आपके अंदर रहेगा। तो आपके अंदर इमोशंस रहेंगे लेकिन वह इमोशन अनरिजॉल्व रहेगा, क्योंकि अपने इमोशंस को आप क्लियर नहीं करेंगे। इस पे ध्यान रखना है आपको। इसके बाद जो माइंड लाइन अलग से निकली हुई है, ये इस बात को कंफर्म कर रही है कि आपका 29 के बाद से लाइफ में फोकस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। फोकस का सीधा तात्पर्य होता है पैसों से, पैसा बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाएगा 29 के एज से, और ये चीज़ हमको आपके लक लाइन के ऊपर भी दिखाई तकरीबन पड़ रही है। माइंड लाइन का इतना शार्प और क्लीन होना इस बात को कंफर्म करता है कि 29 के बाद से आपको डिस्ट्रैक्शंस नहीं होगा लाइफ में। कंसिस्टेंटली एफर्ट अपने काम में आप डालेंगे, अपने लॉजिक्स को सेटिस्फाइड करेंगे, अपने लर्निंग को, नॉलेज को प्रॉपर यूटिलाइज कर पाने में आप यहाँ सक्षम रहेंगे। तो 29 के पहले तक लाइफ में अनसर्टेनिटीज, अप डाउन्स रह सकता है मेंटल लेवल पे, लेकिन उसके बाद में आपको कभी नहीं रहेगा। इसके बाद में यहाँ पर आपके जो है धीरे धीरे अब प्रोग्रेस लाइन निकलना शुरू हो रही है। बहुत अच्छी बात है 25 के एज से अपने एफर्ट्स के द्वारा रिजल्ट्स आपको प्रोमिनेंटली पॉजिटिव मिलना शुरू हो जाएगा। ध्यान से सुनिए, प्रोमिनेंटली पॉजिटिव यानी सिर्फ सफलता ही देती है ऐसी रेखाएं, ये इसका निशानी है। हेल्थ या फैमिली इशू आपको मेजरली 36 के एज में फेस करना पड़ सकता है, लेकिन सर्वप्रथम अच्छी बात क्या है कि सहयोगी रेखा बहुत ज़्यादा एक्टिव हो रखी है, इसीलिए अब आपकी लाइफ में अपने लोग जुड़ना शुरू हो जाएंगे जो आपका हमेशा साथ निभाए, मदद करें। और उन सब कारणों से आपकी जितनी भी यहाँ पर बेसिकली आड़ी रेखाएं हैं जो स्ट्रेस देती है, वो सब रेखाएं कम होना शुरू हो रही है। इसके बाद यहाँ बाहर की तरफ रेखाएं झुकना ट्रैवलिंग्स बहुत कराएगी, बर्थ प्लेस से दूर ग्रोथ होना अच्छा है, लेकिन at the end home town पे आप वापस आएंगे और होम टाउन पर आपका तरक्की होगा। और बेसिकली आपकी लाइफ में ट्रैवलिंग ज़्यादा होने के कारण कोई एक प्रोमिनेंट प्लेस आपका नहीं रह पाएगा कि एक ही जगह पर रह रहे हैं, एक ही जगह पर काम कर रहे हैं। अलग अलग सिटीज़, अलग अलग स्टेट्स के रिगार्डिंग आपका काम देखने को मिलेगा। लॉन्ग लाइफ आपकी बेसिकली रहने वाली है और ये सब वरीज लाइन होती है जो हाइपरटेंशन के कारण भी आती है या बेचैनी के कारण भी आती है, इसीलिए फिंगर पे कहा गया सोच विचार के निर्णय लेना ज़रूरी है। ये भी आपकी एक माइंड लाइन ही है जो आपकी लाइफ में फोकस, काम के प्रति डेडिकेशन, लाइफ के प्रति क्लैरिटी को बढ़ाएगी। इसीलिए आप मेंटली बहुत पीस या हैप्पीनेस या मेंटली स्टेबिलिटी को गेन हो जाएंगे ट्वेंटी सिक्स एंड सेवन के जस्ट बाद में। यहाँ पर शुक्र आपका बहुत ज़्यादा डेवलप है, तो इसी कारण से यह व्यक्ति को शौकीन बनाता है। बड़े बड़े शौक अरमान होना, बड़ी बड़ी इच्छाएं होना, छोटी मोटी चीज़ों से सेक्रीफाइस नहीं कर पाना, हाइजीन बहुत मेंटेन करना, अपने आप पे खर्च ज़्यादा करना, रॉयल्टी बेस्ड पर्सनैलिटी होना, तो ये सब आपकी चाहत है। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आपकी चाहत है, इसीलिए क्वालिटी ऑफ लाइफ आपकी इंक्रीज समय के साथ साथ होती चली जाएगी, जिसके अतिरिक्त luxuries, comfort, royalty, standard of living, ये सब कुछ आपका इंक्रीज होता रहेगा। शुक्र आपका अच्छा है तो पार्टनर आपको बहुत अच्छे मिलेंगे, नो डाउट, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और आपको इंटरनल पीस या आपके प्लेजर को फुलफिल करने में सक्षम रहेंगे। ध्यान रखें, शुक्र जब डेवलप होता है तो लिमिटेशंस नहीं लगा पाते कि प्लेजर को कहाँ पर सेटिस्फाइड करना है, इसीलिए इस कंडीशन में गलत संगत आदत लोग सरलता से लग सकते हैं, उस पर थोड़ा ध्यान रखना है। बाकी इसके बाद में इधर पे हल्के हल्के से जो लाइंस निकल रही हैं ये फैमिली के द्वारा मिलने वाले अच्छे सपोर्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके बाद में फिश सिंबल के साइन की ही अतिरिक्त होकर के रेखाएं आगे बढ़ गई। ये जो लक लाइन है ये कंफर्मेशन देती है कि यस, आप अपने लाइफ में अर्निंग अच्छी कर सकेंगे और आपका अगर मरकरी लाइन डेवलप हो गया तो लाइफ में पैसा जो रुक नहीं पाता है फिलहाल के कंडीशन में, वो इशू खत्म हो जाएगा। पैसा अच्छा आना, उपयोग होना, सदुपयोग होना, लर्निंग बढ़ जाना, ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो एट the end Ketu की स्थिति ठीक जा रही है। आपके अंदर एक आदत ये भी देखने को मिलेगा कि कोई भी बात तीन बार रिपीट आप करेंगे या तीन बार में जाकर के किसी बात को अच्छे ढंग से समझ पाएंगे। तो खुद से बात करने की आदत भी ये बेसिकली देता है। तो खुद को ज़्यादा समय देना, आइसोलेशन में एक तरीके से कम रहना, लोगों से इंटरेक्ट ज़्यादा करना, और चीज़ों को डीपली अंडरस्टैंड करने की आदत आपको डालनी चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको मेडिटेशन के थ्रू लाभ देगी, इसीलिए जितना हो सके मेडिटेशन पे आप ध्यान दीजिए। सुबह शाम एटलीस्ट दस मिनट का मेडिटेशन करिए या ओम का उच्चारण करिए। सिर्फ इतना ही करने से केतु आपको आपके सोल का फूड फुलफिल करवा देंगे या इंटरनल पीस हैप्पीनेस प्रोवाइड करवा देंगे। कि चंद्र की स्थिति ठीक है तो मन बिल्कुल ठीक रहने वाला, मन साफ सुथरा आपका रहेगा, बोलचाल की आदत या चाहत को बढ़ाएगा, घूमने फिरने का शौकीन, लोगों से इंटरेक्ट या नई नई चीज़ें एक्सप्लोर करने का शौकीन, क्यूरियोसिटी आपके अंदर इंक्रीज यह करेगा। लेफ्ट पाम में भी हम देखें तो मरकरी लाइन की स्थिति बहुत अच्छी जा रही है, तो इस कंडीशन में इंडिपेंडेंट एज अ बिजनेस या अपने खुद की स्किल स्पेशलाइजेशन के द्वारा आप लाइफ में अर्निंग बहुत अच्छी कर पाएंगे, इसलिए आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत इंप्रूव होते रहेगी और बहुत मजबूत रहेगी। तभी एक हिंट दिया गया कि यस, आप मल्टीमिलियनर बन सकते हैं अगर आप अपने अंदर प्रैक्टिसेस, लर्निंग, अपने स्किल्स, स्पेशलाइजेशन या नॉलेज को इंक्रीज जितना ज़्यादा करते जाते हैं। दूसरा, करियर आपका बिल्कुल ठीक रहने वाला है, क्योंकि मरकरी लाइन अगर पाम में अच्छी हो तो करियर में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टीज एट द एंड नहीं आती है। वरीज लाइन बहुत ज़्यादा है तो ये थोड़ा सा सेंसिटिव पर्सनैलिटी का साइन होता है। हनुमान चालीसा आपका सारा डर या इन सब रेखाओं का नेगेटिव इंपैक्ट खत्म कर देंगे। इसके बाद में सूर्य की स्थिति पर मल्टीपल लाइन है, क्रॉस का साइन डिफेम का डर दिलवाता है, लेफ्ट पाम में है इसलिए डर रहेगा, राइट पाम में होता तो सही में भी डिफेम देता। तो इसीलिए चिंता मत करिए, आपकी लाइफ बहुत अच्छी जा रही है। बेटर आप डेली परफॉर्मेंस के द्वारा कुछ कुछ रेमेडीज़ के द्वारा इसको कर सकेंगे। बाकी आपकी लाइफ में जो आपका भाग्योदय है वो 28 के एज से होता दिखाई दे रहा है। पार्टनर का सुख आपको लाइफ में 26 एंड 7 के एज में मोस्ट प्रोबेबली मिल जाएगा। और जो सपोर्टिव लाइन आपके पाम में एक्टिव हो रही है राइट एंड लेफ्ट दोनों ही हथेली में, वो 27 की ही एज में हो रही है। फिलहाल के कंडीशन में टेम्पररी रिलेशन आपका बन सकने के पूरे चांसेस हैं, वो भी दो से तीन महीने के अतिरिक्त। इसीलिए जिस भी तरह का आप हथकंडे अपना रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी और डिस्ट्रैक्शन आपकी लाइफ में ऑटोमेटिकली पार्टनर मिलते से ही कम अथवा ख़त्म हो जाएगा। इसलिए चिंता करने की कोई ज़रूरत इस विषय को लेकर के नहीं है। तो यदि सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग, आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।